हे दोस्तों Welcome to Beast Mantra बैक टू एन दर वीडियो और आज का वीडियो का टॉपिक है थो ठाके क्यों हटके वैसे तो मैं जिम बोडिविल्डिंग यह सब के उपर वीडियो बनाता हूं लेकिन आज पहली बार मैं वीडियो बनाने वाला आउट ट्रेक और फिल्ट के एक गेम के उपर वो है शॉट पूट अडिस्कस जो मैं खुद शॉट पूट अडिस्कस का खिलरी हूँ नैशनल लेवल का तो एक भाई है फेस्बूक में मेरे जो मेरे को बोला के भाईया मेरे को एक बहुत ही चीज जानना है बहुत दिन से जो द्यूरिंग थ्रो के बाद या कौनसा कौनसा सप्लिमेंट्स है जो उनके पफ़मेंस को एहन्स करेगा वही लेके आज मैं वीडियो को बोलूँगा तो वीडियो अंतक देखो जो जो थ्रोवर्स है और जो थ्रोवर्स नहीं भी है वो लोग भी देखो नॉलेज गैदर कर और उसके साथ साथ जो तुम्हारा दोस्त है अगर तुम थ्रोवर्स नहीं भी हो अगर तुम्हारा कोई दोस्त है जो शौट पूट डिसकस फेकता है तो उसको वीडियो फॉरवर्ड करो उसको बेजो और नॉलेज गैन करो और दोस्तों बाइदवे पीस्ट मंत्रा में आ मैं आप लोगों तक स्प्रेट करने का हमेशा कोशिश करता हूं तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं चलो तो दोस्तों जैसे कि आज का टॉपिक मैंने पहले ही बताया था वो है थ्रोवर्स स्पेशली शॉट्पूट और डिस्कस उनके लिए कौनसा कौनसा सप्लिमेंट बेस्ट है तो चलो शुरू करते हैं मैं टूटल 5 सप्लिमेंट्स के बारे में बताऊंगा जो मैं खुद ल एक थ्रोवर के लिए बेस्ट है वो पांच सप्लिमेंट्स क्या है चलो शुरू करते हैं पहला सप्लिमेंट है प्रोटीन जो की सबको पता है कि प्रोटीन का क्या एहमियत है बौडी में और प्रोटीन क्यों चाहिए लेकिन फिर भी मैं वीडियो में थोड़ा बताऊंगा कि यह खोर में दूसरे नंबर में जो है वह वह क्रेटीन इसको लेकी मैं बहुत सारा वीडियो बना के रखा है लेगिन फिर भी मैं बता दूँगा के बौडी में इसका क्या उसके बाद अगर कुछ आता है दोस्तों हो है मल्टी विटामेंज सही सुना उसको लेके भी मैं आज थोड़ा बहुत बोलना है कि throwers के body में ये क्या क्या करता है क्यूं चाहिए नहीं चाहिए सब कुछ तो दोस्तों पहला जो हम लोगों का topic है वो है protein तो protein क्या करता है सब को बता है protein यार muscle को build करने में help करता है recovery भी थोड़ा बहुत help करता है तो इसलिए जो एक track and field athlete होता है जैसे कि बहुत कुछ गेम है track and field के अंदर तो मेरा जो topic है वो है short put discuss through work को लेके specially तो मैं उसको ही बोलता हूं जो हम लोगों का काम है वो है फिल्ड में practice करना चाहिए वो jumping हो गया sprint हो गया high knees हो गया और भी ABC training बहुत कुछ उसके साथ साथ हम लोगों को जिम में भी महनत करना पड़ता है तो लगभग सारा दीनी महनत और महनत तो इसके बाद अगर कोई हम लोगों के है कि मेरे को performance करना है इसका मतलब दोस्तों आप लोग यह negative माइन में मत ले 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 ना कि बीना प्रोटीन तुम लोग थ्रो नहीं कर पाऊ गया अगर आप लोग बाहर से नॉन्मल जो प्रोटीन होता है जैसे फिश हो गया है जैसे चिकन हो गया मटन हो गया एक्सेटर एक् मालों आप अच्छे स्टेज में पहुच गया आपको और अच्छा performance करना है आपको अपका performance enhance करना है तो प्रोटीन इसमेंटरी थेंग फॉर थ्रोइंग नाओ नेक्स्ट में जो चीज आता है वो है क्रेटीन क्रेटीन दोस्तों खास करके फूर्स लोगों में जो सबसे एह में वैसे बहुत सारे काम करता है लेकिन अगर मैं थ्रोइंग के परपस में क्रेटीन पकड़ू तो में थींग है पावर जो के बॉडी को enhance करता है थो को बढ़ाने के लिए हो गया दूसरा चले आते हैं तीसरे में जो क्या है मल्टी विटामिन मल्टी विटामिन दोस्तों और जिसमें का खाना है जिसमें कर्व हो गया प्रोटीन हो गया फाइबर हो गया और गुट फैट हो गया तो इस सब आए ड़ी के अंदर जब घुसता है ना तो बहुत सारे रेक्शन बगेरा और उसके साथ-साथ इसको प्रोपर बोडी में प्रोपर तरीके से mobility भी flexibility भी और साथी साथ sprint के लिए भी तो यह सब में न दोस्तों छोटे-छोटे चोट्स injury आते रहते हैं लगते रहते हैं और उसी को अगर कोई बचा पाएगा ना प्रॉपर तरीके से वह है क्योंकि fish oil ना तो सिर्फ injury से हम लोगों को बचाता है fish oil का और एक एहमियत है वह joints को बहुत ज्यादा movable बनाता है तो यह भी body के लिए बहुत है एक throwers के लिए और last but not the latest यह तुम लोग यूज कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो तुम लोगों के उपर है जो है के BCAA बहुत लोगों ने नाम सुना होगा brunch and amino acids तो BCAA का क्या क्याम है दोस्तों simple है BCAA basic है just for recovery purpose मतला मान के चलो जैसे हम लोगों का दिन में 8-9 घंटे का training schedule रहता है दो टाइम या तीन टाइम मिला के तो उसमें जो सबसे ज़्यादा हम लोगों को ज़रूरी रहता है वो है recovery phase अगर प्रॉपर तरीके से recovery phase नहीं होता है तो दूसरे time का जो schedule है या training है उसको complete करना मुश्किल हो जाता है तो उसके लिए जो main thing है वो है BCAA तो BCAA जब हम लोग वर्काउट करते हैं हम लोग जिम में supplements जो की एक थोड को चाहिए अगर वो एक अच्छे stage में या एक अच्छे level में जाना चाता है या चला गया है और जो मेरे बाखी भाईयों बहनों जो हो जो लोग ठोड़ रहे हो वो लोग यह मत सोचके fed up हो जाओ या upset हो जाओ कि throwing में इसके बीना आप लोगा कोई जगा न तेरा से 14 साल और अभी करेंटली मेरा गेम ओफ है competition वागड़ा ओफ है काम के pressure में तो फिर से मेरे को जाने का मन है practice करूंगा धीरे-धीरे देखता हूं कि क्या होता है वो बात का बात है तो उसमें दोस्तों मैंने अपने starting के 4-5 साल यह सब यूज नहीं किया था नॉर्मली simple simple है दोस्तों के खर्चा करना पड़ेगा सही चीज लेना पड़ेगा जिससे body को और ज्यादा energy मिले body और ज्यादा मेहनत कर पाए simple सी thought है तो आप लोग ले लो अगर आप लोग एक अच्छे stage के player हो आप लोग ले सकते हो और ऐसा भी नहीं है कि आप लोग नीचे के stage के हो तो आप लोग ले नहीं सकते ऐसा नहीं है अगर you can effort you can do this no issue तो आप लोग अगर effort कर सकते हो तो आप लोग ले सकते हो उसमें कोई दिक्कत नहीं है और आप लोग एक महिना दो महिना तीन महिना ऐसा नहीं है आप लोग सारा साल इसको continue कर सकते हो इसमें कोई दिक्कत नहीं ह सिर्फ creating का जो phase है, वो आप लोग 2-3 महीना continue करने के बाद, फिर 2-3 महीना stop करने के बाद, फिर 2-3 महीना continue, और competition के पहले, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ, वीडियो समझ में आ गया है आप लोगों के लिए, और मेरे बहुत ज्यादा जो YouTube family है, उनके लिए वीडियो है नह enhance होगा, तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो जरू लाइक, शियर और सस्क्राइब कर दो, खास करके सस्क्राइब कर दो, क्यूंकि बीस्त मंत्रा में आप लोगों को पता ही है, कि informative और जिम-related वीडियो अप्लोड होते हैं, और हाँ, अगर फिर भी कोई queries रह ग क्या है, साइनिंग ओफ, बीस्त मंत्रा